CIET NCERT presents.
Trilingual Dictionary of Geography for Schools. भूगोल विद्यालयों के लिए त्रिभाषी शब्दकोश।
जुग़राफ़िया की लुग़त स्कूलों के लिए सहल आसानी।
Index Letter K. Kaal Baisakhi.
Page 68.
Kankar.
Page 68.
Karst.
Page 68.
Katabatic wind.
Page 68.
Khader.
Page 68.
Kharif.
Page 69.
Now let's move to letter K of the Dictionary of Geography, starting at page 68. K. Kaal Baisakhi. Local name in Bengali for thunderstorms associated with violent winds, torrential rainfall often accompanied by hail during the month of Baisakh, Indian calendar, which corresponds to mid-April to mid-May. It is pre-monsoon shower and also called as nor'westers. Kaal Baisakhi. बैसाख मास में भारतीय कैलेंडर के अनुसार या मध्य अप्रैल से मध्य मई माह के दौरान तड़ित झंझा, तेज हवाओं के साथ साथ मूसलाधार वर्षा और ओले भी साथ लाती है। उसे स्थानीय रूप बांग्ला भाषा में काल बैसाखी कहते हैं। यह मॉनसून के पूर्व की बौछार होती है। इसे नॉर्वेस्टर भी कहते हैं।
Kaal Baisakhi. बंगाली और काल बैसाखी कड़कदार गरजदार तूफान का मकामी नाम है, जिसमें झक्कड़ के साथ मूसलाधार बारिश और अक्सर ज़ालाबारी होती है। ये हवाएं हिंदुस्तानी कैलेंडर के मुताबिक बैसाख के महीने में चलती हैं, जो वस्त अप्रैल से वस्त मई का ज़माना होता है। ये कब्ल मानसूनी बारिश है। इसे नॉर्वेस्टर शुमाल मगरिबी हवाएं भी कहा जाता है।
Kankar, an Indian term to describe the soil containing calcareous deposits. Kankar ये एक भारतीय शब्द है जो ऐसी मृदा के लिए प्रयुक्त होता है जो कैल्शियम युक्त चूना प्रधान होती है।
Kankar मिट्टी में चूने का जमाव जाहिर करने के लिए एक हिंदुस्तानी इस्तिलाह।
Karst, a generic term derived from the landforms created by action of groundwater in limestone topography. It is mostly found in limestone region of Croatia and Serbia. It is dominated by sinkholes, pinnacles, caves and caverns, stalactite and stalagmite, and network of subterranean drainage, example, Bastar, Cherrapunji. Karst ये एक क्षेत्रीय भाषा का शब्द है जो ऐसे भूदृश्य से संबंधित है जिसका निर्माण भौम जल की क्रिया द्वारा चूना पत्थर के क्षेत्र पर होता है। यह मुख्यतः क्रोएशिया तथा सर्बिया के चूना पत्थर प्रदेशों में पाया जाता है। इसमें घोल रंध्र, शिखरिकाएँ, गुफाएँ, कंदराएँ, स्टैलेक्टाइट, स्टैलेग्माइट और भूमिगत अपवाह के जाल की प्रधानता होती है। उदाहरण के लिए बस्तर एवं चेरापूंजी।
Karst चूना पत्थर वाले इलाके में ज़ेरे ज़मीन पानी के तफ़ाउल से पैदाशुदा ज़मीनी हैयत की वजाहत करने वाली उमूमी इस्तिलाह। ये ज़्यादातर क्रोएशिया और सर्बिया के चूना पत्थर खित्तों में पाया जाता है। इसमें ज़्यादातर गुरकाबी सुराखें, सिंक होल्स, कंगुरे गार और खोह, स्टेलेक्टाइट और स्टेलेगमाइट और ज़मीन दोज नदियों का पन निकासी होता है, जैसे बस्तर और चेरापूंजी।
Katabatic wind, downslope movement of cool and dense air due to gravity. This can occur on a calm and clear night when the Earth's surface cools faster than the overlying lower layer of the atmosphere. The wind moving away from the ice and snow-capped areas such as Antarctica and Greenland are also called katabatic wind. अवरोही पवन गुरुत्वाकर्षण के कारण ठंडी तथा अधिक घनत्व वाली ढाल से नीचे उतरती पवन। जब शांत और स्वच्छ आकाश वाली रात्रि में पृथ्वी का धरातल अपने ठीक ऊपर के वायुमंडल से अपेक्षाकृत तीव्र गति से ठंडा हो जाता है तो ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। अंटार्कटिका और ग्रीनलैंड में हिमाच्छादित क्षेत्रों, हिमटोपियों से हवा जब बाहर की ओर चलती है तो उसे भी अवरोही पवन कहते हैं।
नुज़ूली हवाएँ कुव्वत कशिश की वजह से ठंडी और कसीफ हवाओं का ढाल से नीचे उतरना। ये अमल पुरसुकून और साफ रात में होता है, जब सतह ज़मीन कुर्रे हवा के निचले तबक के बिल मुकाबिल ज़्यादा ठंडी होती है। एंटार्क्टिका और ग्रीनलैंड जैसे बर्फपोश इलाकों से चलने वाली हवाएँ भी नुज़ूली हवाएँ कहलाती हैं।
Khader, a term used for describing the newer and younger alluvial deposits in floodplains of North India. These are rich in organic matter and very fertile, hence ideal for intensive agriculture. Khader उत्तर भारत के बाढ़ के मैदानों में पाई जाने वाली नवीन एवं तरुण जलोढ़ निक्षेपों के वर्णन के लिए प्रयुक्त शब्द। इनमें जैविक पदार्थों की प्रचुरता होती है और ये बहुत उपजाऊ होती है, अतः ये गहन कृषि के लिए आदर्श होती हैं।
Khader, ये इस्तिलाह का इस्तेमाल शुमाली हिंद के सैलाबी मैदानों में नई सैलाबी मिट्टी के जमाव के लिए किया जाता है। ये मिट्टी नामियाती मादों से भरपूर और काफी सरखेज होती है, इसलिए कसीर पैदावारी ज़राअत इंटेंसिव एग्रीकल्चर के लिए मौजूं तरीन मिट्टी है।
Page 69. Kharif, a cropping season that starts with the onset of monsoon and ends with harvesting during September-October. Some important Kharif crops are paddy, maize, jowar, bajra, tur, arhar, moong, urad, cotton, jute and soybean. Kharif एक शस्य ऋतु जो मानसून के आगमन से आरंभ होती है और सितंबर अक्टूबर में फसलों की कटाई के साथ समाप्त होती है। कुछ मुख्य Kharif फसलें धान, मक्का, ज्वार बाजरा, तूर, अरहर, मूंग, उड़द, कपास, पटसन एवं सोयाबीन हैं।
Kharif फसल बोने का मौसम जो मानसून आने के साथ शुरू होता है और सितंबर अक्टूबर में कटाई पर खत्म होता है। धान, मक्का, ज्वार, बाजरा, अरहर, मूंग, उड़द, कपास, जूट और सोयाबीन Kharif की कुछ अहम फसलें हैं।
Letter K of Trilingual Dictionary of Geography for Schools ends here. Read by Neeraj Yadav and Sumbul Shakeel.
You were just listening to this presentation. Project Coordination Rajesh Nimesh. Subject Coordination Professor Savita Sinha. Project Advice Dr. Bharti Kaushik. Technical Coordination Batilang Lyngdoh. Framework Advice Ajit Horo. Assistance in Production Kusum Lata. Produced and directed by Vandana Arimardan. And this presentation is brought to you by CIET NCERT, New Delhi, India.